अगर आप प्लान कर रहे थे कोई फोन लेने का या फिर 2020 में कभी कोई फोन लेने वाले, तो मैं सजेस्ट करूंगा इस वीडियो को पूरा आप एंड तक देखिए, क्योंकि 2020 की जो शुरुआत थी ना वो काफी ज्यादा धमाकेदार हुई थी। यानी कि हमें काफी बड़े-बड़े Smartphone लॉन्चेस देखने को मिले। यहाँ तक कि जो poco जो पहले हमें देखने को मिलता ही नहीं था उसको देखने के लिए हम तरस गए थे, तो poco के फोन देखने को मिले। इसी के साथ एक नया ब्रांड आपको India में देखने को मिला, आईकू। और नो डाउट कि जो India है ना वो one of the biggest smartphone market हो जाता है और फास्टेस्ट ग्रोइंग Smartphone market हो जाता है। और उसके बाद कुछ ऐसी चीजें होती जो काफी ज्यादा नहीं थी और काफी ज्यादा अनएक्सपेक्टेड थी, जैसे वायरस का India के अंदर फैलना, पूरी दुनिया के अंदर फैल जाना। यहाँ तक कि ये इतनी ज्यादा नई चीज थी कि हम इसके लिए तैयार भी नहीं थे, ना ही हमारी गवर्नमेंट इसके लिए तैयार थी। और इसी के कारण उन्हें पूरे India के अंदर lockdown लगाना पड़ा ताकि जो बीमारी जो हर जगह फैल रही है वो India में तेजी से ना फैले और इसको कंट्रोल में लाया जा सके। और यही मेन रीजन था कि पूरे India भर में lockdown लगाया गया। पहले lockdown 1.0 लगाया गया था, अब lockdown 2 लगाया गया। अब आगे भी ये चीज कंटिन्यू रह सकती है जब तक ये जो सिचुएशन है ना वो कंट्रोल में नहीं आ जाती। लेकिन बात करते हैं जो पूरी सिचुएशन है ना इसका इंपैक्ट क्या पड़ रहा है Smartphone इंडस्ट्री के ऊपर। यानी कि मैं सबसे पहले बता देता हूं, ये lockdown होने से जस्ट पहले कंपनीज ने अनाउंस किया था कि वो अपने फोन लॉन्च करने वाली है। और मार्च के लास्ट वीक में मैं आपको तीन बड़े लॉन्चेस गिना सकता हूं। Mi 10 का लॉन्च होने वाला था, वो कैंसिल हो गया। realme Narzo आने वाला था, वो भी कैंसिल हो गया। यहां तक कि vivo अपना V19 लाने वाली थी, वो कैंसिल हो गया। यहां तक कि उसके बाद IPL भी स्टार्ट होने वाला था, वो भी लगता है कि इस साल देखने को ना मिले। तो देखा जाए तो जितने भी नए फोन्स आपको मार्च के एंड में देखने को मिलने वाले थे वो नहीं देखने को मिले, और जितने फोन आपको अप्रैल में देखने को मिलने वाले थे वो भी देखने को नहीं मिलेंगे। और हो सकता है कि आगे भी सिचुएशन ऐसी ही रहे। लेकिन फिर आप लोग कहो कि OnePlus और एप्पल ने अपने दो नए फोन तो निकाले ना, आईफोन SE 2020 और OnePlus 8 series. Well, OnePlus 8 series का कंसेप्ट ये था कि उन्होंने India के साथ साथ दूसरी कंट्रीज में भी उसे लॉन्च किया, जहां पे lockdown नहीं है, सिचुएशन कंट्रोल, तो वहां पे वो चीज बिकती रहेगी। वहीं India की बात करें तो India में उन्होंने प्लान किया था कि 14 अप्रैल को पहला lockdown खत्म हो जाएगा और उस दिन वो लॉन्च कर देंगे अपना फोन और उसके अगले दिन से बेचना चालू कर देंगे। ये स्ट्रैटेजी उनकी फेल हो गई। यहाँ तक कि उन्होंने सोचा था कि उसकी जो प्राइस है वो हम तभी रिवील करेंगे जब lockdown के अंदर Smartphone की सेल कंटिन्यू होंगी। तो ऐसा करके उन्होंने Smartphone की सेल्स कंटिन्यू करी, लेकिन उसके बाद Smartphone की सेल्स पे फिर से जो प्रोहिबिशन होता है वो लग गया। यानी कि वो चाहकर भी India में फोन्स नहीं बेच सकते। यानी कि उन्होंने फोन तो लॉन्च कर दिया है लेकिन वो market में बेच नहीं सकते। यहाँ तक कि market में OnePlus तो छोड़ो, कोई दूसरा फोन नहीं बिक सकता, लेकिन वो दूसरी जो कंट्रीज है ना वहां पे वो फोन को बेचेंगे। वहीं बात करें एप्पल की, तो एप्पल का जो आईफोन है ना वो भले India में ना बिके लेकिन वो यूएस या दूसरी कंट्रीज में बिकता रहेगा। और हो सकता है कि इस साल India में नहीं बिके लेकिन अगले साल तक रहेगा वो market में और अगले साल वो बिक जाएगा। तो कुछ कुछ ऐसे फोन हमें देखने को मिला, हो सकता है बीच बीच में कुछ ऐसी चीजें देखने को मिले। लेकिन जो बड़े फोन लॉन्चेस थे जिनका हम सब इंतजार कर रहे थे उनमें आपको काफी बड़ा डिले देखने को मिलेगा। और जो नए फोन और जो पुराने फोन की जो सेल्स है ना market में वो ज्यादा जल्दी शुरू होने वाली नहीं है, क्योंकि सबसे पहले जो Smartphone जो India में बिकते हैं ना उनमें से 99% Smartphone जो होते हैं ना वो असेंबल्ड इन India होते हैं। यानी कि दुनिया भर से कंपोनेंट्स आते हैं, उसके बाद India में उनकी असेंबलिंग की जाती है। और देखा जाए तो आज के समय में जितने भी असेंबली लाइन्स है, प्लांट्स है, मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज है, फैक्ट्रीज है, सब बंद पड़ी हुई है। यानी कि lockdown के कारण जो पुराने फ़ोन जो मैन्युफैक्चर हो रहे थे वो market में बन नहीं रहे हैं। यहाँ तक कि जिन नए फ़ोन्स को market में आना था उनकी मैन्युफैक्चरिंग भी रुकी हुई है। इसके अलावा कंपनीज के पास गोडाउन में पुराने फ़ोन का इतना बड़ा स्टॉक पड़ा हुआ है कि उसे market में बेचे कैसे। यहाँ तक कि ई कॉमर्स वेबसाइट के पास और जो ऑफलाइन में जो दुकानें होती हैं वहाँ पर भी उनके पास पुराने फ़ोन रखे हुए हैं जिन्हें market में बेचने के लिए तैयार थे, लेकिन अब वो फ़ोन रखे हुए हैं और उन्हें पता नहीं कब बेचने की ज़रूरत पड़ेगी। और ये सारे के सारे फ़ोन टाइम टू टाइम धीरे धीरे आउटडेटेड होते जा रहे हैं। और देखा जाए तो हर दिन इससे Smartphone Industry को लॉस उठाना पड़ रहा है, यानी कि काफ़ी बड़ा लॉस है। यानी कि फ़ोन तो अप्रैल के महीने में बिल्कुल बिकना बंद ही हो चुके हैं और उसके ऊपर से हर दिन जो कंपनीज हैं वो लॉस उठा रही हैं। यहाँ तक कि एक रिपोर्ट की बात माने तो पूरे ग्लोबली अगर Smartphone sales बात करें मार्च के महीने में तो 38% का डिक्लाइन आया था। और कहा जा रहा है कि अप्रैल के महीने में India में फ़ोन नहीं बिक रहा और काफ़ी सारी दूसरी कंट्री से वहाँ भी फ़ोन की सेल्स हर्ट हुई है, तो वहाँ पे ग्लोबली आपको 50% का डिक्रीमेंट देखने को मिलेगा। और सच बात बता रहा हूँ, इतना बड़ा जो लॉस और जो डिक्रीमेंट देखने को मिल रहा है ना, वो हमें पिछले 10 साल में देखने को नहीं मिला Smartphone के अंदर। Smartphone की जो सेल्स थी 10 साल से पहले धीरे धीरे वो ऊपर बढ़ रही थी, बीच बीच में थोड़े बहुत टिप देखने को मिले, लेकिन अभी सबसे बड़ा डिक्लाइन देखने को मिल रहा है। अब इसका जो मेन सबसे बड़ा रीजन है वो ये है कि lockdown में Smartphone बिक नहीं सकते, क्योंकि lockdown में जो प्रायोरिटी रहती है वो रहती है खाना, फूड, शेल्टर, मेडिसिन, यानी कि एसेंशियल आइटम, यानी कि जरूरत की चीजों को टाइम से लोगों के पास पहुंचाना। गवर्नमेंट का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो अभी ये है, यानी कि लोगों को अच्छे तरीके से रखे रहो घर के अंदर और उन्हें ज़रूरत की चीज़ें प्रोवाइड करते रहो। और ज़रूरत की चीज़ों में जो Smartphone आता है ना, वो लिस्ट में बहुत ज़्यादा पीछे आता है। यानी कि Smartphone को जो गवर्नमेंट है उसे एसेंशियल आइटम मानती भी नहीं है और ना ही Smartphone को इतना एसेंशियल मानना चाहिए। यानी कि Smartphone ज़रूरी है, लेकिन इतना ज़रूरी नहीं है कि खाने और पानी और जो मेडिसिन होती है इसके ऊपर उसे प्लेस किया जाए। Smartphone को होना चाहिए लेकिन वो काफ़ी पीछे होना चाहिए। और ये देख के लगता है कि Smartphone की प्रायोरिटी अगर इतनी पीछे तो आसानी से जो फोन्स की जो सेल्स है ना वो स्टार्ट होने वाली नहीं है। और सिर्फ ऐसा ही नहीं कि फ़ोन की सेल्स, मैन्युफैक्चरिंग और इनकी जो लॉन्चिंग होती है वही कैंसिल हुई है, इसके साथ ही जो अगले साल के जो फोन्स आने वाले होते हैं उनकी प्लानिंग भी इस समय चल रही होती तो वो भी नहीं हो रही। आने वाले समय जो प्रोसेसर बनने वाले जैसे कि स्नैपड्रैगन 875 या उसके भी आगे के, तो उन सब की डेवलपमेंट अभी रुकी हुई है। जो सारे इनोवेशन आपको फ्यूचर के फोन्स में देखने को मिलने वाले थे वो सब रुके हुए हैं। और इन सबसे इंपैक्ट ये पड़ेगा कि फ्यूचर में जो Smartphone लॉन्चेस है ना वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे। यानी कि एक कंपनी जो प्लान करती है कि एक साल में हम 20 फ़ोन लॉन्च करेंगे तो वो हो सकता है 7-8 फ़ोन लॉन्च करें। कोई कंपनी सोचती है कि इस साल हम अपने 8 या 10 फ़ोन लॉन्च करेंगे तो हो सकता है वो अपने 3-4 फ़ोन लॉन्च करें। और देखा जाए तो सब चीज़ों पे इसका इंपैक्ट पड़ा है। यानी कि जितनी बड़ी कंपनीज ने पूरी प्लानिंग कर रखी थी वो पूरी डिस्टर्ब हो रखी है। और अभी के समय में वो जो सिर्फ इंपॉर्टेंट लॉन्चेस होते हैं ना वो करेंगे। यानी कि 10 में से जो 4 फ़ोन जो सबसे ज़्यादा जरूरी लगते हैं उन्हें वो ही market में लेके आएंगे, बाकी के जो छह फ़ोन उन्हें शायद कैंसिल कर दिया जाएगा। और हो सकता है कि फ्यूचर में यानी कि आने वाले 2021 और 2022 में यही पूरी कहानी आपको देखने को मिलती रहे। और इसी के कारण देखा जाए तो मोबाइल फ़ोन की इंडस्ट्री में एक स्लो डाउन देखने को मिला है। और एक रिपोर्ट की बात माने तो मैंने देखा था कि पूरी India के अंदर जो Smartphone इंडस्ट्री है ना, उसे टू बिलियन डॉलर का लॉस होने वाला है इसी के कारण। यानी कि आप मान सकते हैं कि पंद्रह हजार करोड़ रुपए का लॉस होगा Smartphone पूरी इंडस्ट्री की मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे, क्योंकि नए फोन्स नहीं बन रहे, पुराने फोन्स की सेल रुकी हुई है और आने वाले समय में जो नए फोन्स आने वाले हैं ना, सारी चीजें इंपैक्ट होने वाली है। लेकिन सिर्फ ऐसा ही नहीं है कि Smartphones पर ही फर्क पड़ेगा, पूरी की पूरी जो वर्ल्ड इकोनॉमी है ना उसके अंदर स्लो डाउन देखने को मिलेगा। काफी सारे इकोनॉमिस्ट का कहना यह है कि आपको ग्लोबल रिसेशन देखने को मिल सकता है, यानी कि जो स्थिति होगी वो 2008 में जो रिसेशन आया था ना उससे भी ज्यादा खराब हो सकती है। और इसका मतलब यह है कि काफी सारे लोगों के पास पैसा नहीं रहेगा और काफी सारे लोग जो रहेंगे ना वो आने वाले समय में उनकी जो जॉब्स है ना उनको भी खतरा हो सकता है। ये बात बिल्कुल फैक्ट है। काफी सारे इकोनॉमिस्ट होते हैं उन्होंने इस बात को कंफर्म किया और एक काफी बड़ा एक सीरियस इशू हो जाता है। और अभी के समय भी हम देख चुके हैं काफी सारी बड़ी बड़ी कंपनीज भी ऐसी जो धीरे धीरे अपने एम्प्लॉयज को ले ऑफ कर रही है या फिर सैलरी कट कर रही है। और मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे काफी बड़ी बड़ी मल्टी बिलियन डॉलर कंपनीज का, वहां पे भी कुछ आपकी ऐसी स्ट्रेटेजीज देखने को मिल रही है। और अगर इन सब के बीच में अगर किसी को फोन खरीदना है ना तो मेरे को लगता है कि it is not the right time. यानी मैं आप लोगों को एक सही सजेशन देना चाहूंगा, अगर आपके पास आज के समय में कोई फ़ोन है और वो साल डेढ़ साल से ज़्यादा पुराना नहीं है तो आपको इस साल फ़ोन खरीदने की ज़रूरत नहीं है। यानी कि अगर आपका फ़ोन ज़्यादा पुराना नहीं है और अगर उस फ़ोन में कोई सीरियस प्रॉब्लम नहीं आ रही, कोई नया फ़ोन मत खरीदो। आपका जो पुराना फ़ोन चल रहा है वही चलाते रहो। जो शौकी आप लोग फ़ोन खरीदते थे, नई नई टेक्नोलॉजी को एक्सपीरियंस करते थे, वो अभी कुछ समय के लिए रोक दो, साल डेढ़ साल के लिए, उसके बाद ऐसा कर लेना। लेकिन अभी के समय में आप अपना पैसा सेव कीजिए और आने वाले फ्यूचर के लिए तैयार रहिए। Smartphone में फालतू पैसा डालने से कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि टेक्नोलॉजी बदलती रहती है और देखा जाए तो कंपनीज को नुकसान हो रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप लोगों को ज़बरदस्ती नया फ़ोन खरीदना है। दूसरी बात यह है कि अगर आपको सच में फ़ोन खरीदना है, सच में फ़ोन की ज़रूरत है, तो आप market में जाइए, फ़ोन खरीदिए, लेकिन कोई ज़्यादा महंगा फ़ोन मत खरीदिए। चालीस हज़ार, पचास हज़ार, साठ हज़ार, लाख डेढ़ लाख वाला कोई ज़रूरत नहीं है। आपको मैक्स टू मैक्स पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार से तो ऊपर का फ़ोन खरीदना ही नहीं चाहिए टू थाउजेंड ट्वेंटी में, अगर खरीदने का सोच भी रहे हो तो। और वो भी तभी खरीदना चाहिए जब आपको पुराने फ़ोन से काम नहीं चल रहा है। अगर पुराने फ़ोन से काम चल रहा है तो नया फ़ोन खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये बात आप मान के रखिए और अपने दोस्तों को भी बताइए जो नया फ़ोन खरीदने के बारे में सोच रहे हैं। तो देखा जाए तो आप लोग समझ गए कि फ़ोन नहीं खरीदना है और बाकी Smartphone इंडस्ट्री को लॉस हो रहा है, लेकिन ये चीज़ आखिर चलेगी कब तक? यानी कि मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, जब तक ये lockdown चलेगा ना तब तक आपको market में नए फ़ोन देखने को नहीं मिलेंगे। आप market में फ़ोन नहीं खरीद सकते जब तक हमारी गवर्नमेंट नहीं चाहे। और मेरे को लगता है कि आने वाले कुछ महीनों में अगर सिचुएशन कंट्रोल में आती है तो ये चीज़ खुल सकती है और जून जुलाई के बाद आपको Smartphone की सेल्स स्टार्ट होते हुए देखने को मिलेंगी। और अगर किसी को अगर फ़ोन खरीदना है तो वो थोड़ा सितंबर, अक्टूबर या नवंबर का वेट कर ले, क्योंकि जब फेस्टिव सीजन आता है तब Smartphone कंपनी डिस्काउंट वगैरह देती है और उसके बाद फ़ोन खरीदना एक थोड़ा समझदारी भरा फैसला हो जाता है। मतलब जिस किसी को अगर फ़ोन सच में चाहिए तो वो डिस्काउंट पीरियड में फ़ोन ले सकता है। मतलब जिसको सच में ज़रूरत है ना, सिर्फ उसी के लिए मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे। तो वहाँ पे देखा है तो चीज़ें हो सकती है, यानी कि पूरी जो सिचुएशन है ना उसे नॉर्मल होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है और सिचुएशन को पहले कंट्रोल होने में भी टाइम लगने वाला है। एक बार सिचुएशन कंट्रोल में आ गई, उसके कई महीनों बाद जाके ये जो पूरा जो पूरा जो माहौल बना हुआ है ना पूरे India या पूरी ग्लोबली, उसको नॉर्मल होने में भी काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है। क्योंकि इस टाइप की जो चीज़ें हैं ना वो हमने पहले कभी देखी नहीं है और अभी हमें पता नहीं कि आने वाले फ्यूचर में क्या होगा। तो देखते कि आखिर चल के फ्यूचर क्या रहता है, कब जाके हमें सारी चीज़ें नॉर्मल होते हुए देखने को मिलती हैं। लेकिन मैं आप लोगों से कहूँगा प्लीज़ ये वीडियो अपने उन दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए जो आज के समय में एक नया फ़ोन लेने वाले हैं। बाकी आप लोग जो सोचे वो आप मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हो। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि यहाँ पे टेक से रिलेटेड काफ़ी इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियोस आने वाले हैं। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.